भरत पहाडी गाउं में फिर से हुआ उजाला तिनेश कुमार ने ठीक करवाया बिजली का परिचालन कांडी प्रखंड से देयानंग जादव की रिपोर्ट गरवा चीला के कांडी प्रखंड अंतरगत क्राम भरत पहाडी के विश्वकर्मा टोला में बिजली का परिचालन काफी दिनों से बाते था उप्तगाउं के लोगों ने इसकी सिकायत कांडी पिजली ग्रिट में करते थे मगर इनकी सुने तो कौन इस बात की सूचनम मिलते ही युगा समाज सेवी सब भावी चीला पारसत उमिदवार ने बिजली ग्रिट से बात कर मामले को गंभीरता से लेते हुए आज बिजली का परिचालन फिर से पहले की तरह दुरुस्त करवाया बता दे की 84 फॉल्ट की वज़े से उक्त गाउं के लोग काफी दिनों से परिशान थे बिजली मिश्तीरी अजय ठाकूर एफम नंदन के सायोग सी बिजली की समस्या से निजात बिला मौके पर उपरस्थित गाउवालों ने उत्साहित होकर दिनेश कुमार का हर्सवर्धन किया तथा संभोधित करते हुए दिनेश ने कहा कि हम हर पर आप सभी की सेवा के लिए ततपरता से कारी करते रहेंगे साथी कहा कि मेरे मन में कोई लालश नहीं है मैनेश पक्ष रूप से जितना बन सकेगा हर संभोध पूरे कांड़ी प्रक्षन की लोगों को हर संभोध मदद करता रहूँगा साथी मौके पर मौजूद पंचात खुट हेरिया के मुख्या प्रत्यासी राकेश रंजन ने कहा कि फॉल्ड की वज़ा से काफी दिनों से परिशान घ्रामिनों में आज खुजी का माहूल है खबरें और महत्तवपूर्ण जानकारी के लिए करफात रिष्ठी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें